हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है educationbite पर। कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। मैथ्स की कल की क्लास में मैंने आपको वृत्त और अर्धवृत्त पर आधारित प्रश्न हल करवाए थे, जिसमें वृत्त और अर्धवृत्त का परिमाप, क्षेत्रफल किस प्रकार से ज्ञात करेंगे वो मैं आपको बता चुकी हूँ। आज की जो क्लास रहने वाली है इसमें हम वृत्त खंड पर आधारित प्रश्नों को हल करेंगे और ये जो क्लास है आपके थर्ड सेमेस्टर के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि वृत्त पर आधारित जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं वो सभी के सभी वृत्तखंड पर ही आधारित होते हैं। तो इसलिए इस क्लास को बहुत अच्छे से देख लीजिएगा, साथ-साथ अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। सबसे पहले आते हैं वृत्तखंड क्या होता है। तो कल आपको बताया था मैंने कि एक वृत्त है और इस वृत्त में एक जीवा है, क्या ए बी। वृत्त सही से नहीं बन रहा है, ठीक है, इसमें एक जीवा है ए बी। जीवा का काम क्या होता है? पहले तो जीवा होती क्या है, तो आपको बताया था कि वृत्त पर स्थित यानी कि वृत्त की परिधि पर स्थित किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड कहलाता है जीवा। ये जीवा ने क्या किया, वृत्त के दो टुकड़े कर दिए। ये दो टुकड़े ही क्या हैं, ये टुकड़े ही कहलाते हैं वृत्तखंड। बड़ा वाला टुकड़ा कहलाएगा दीर्घ वृत्तखंड और छोटा वाला टुकड़ा कहलाएगा लघु वृत्तखंड। और इन्हीं वृत्तखंड पर आधारित रहेंगे प्रश्न। इन प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको कुछ प्रमेय जो हैं वो याद रखनी पड़ेंगी, ज़्यादा नहीं है, चार से पाँच प्रमेय बस याद करनी है और उन्हीं पर आधारित प्रश्न रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली प्रमेय आपके सामने है कि वृत्त के एक ही खंड में बने कोण सदैव बराबर होते हैं। वृत्त दिख रहा है, इस वृत्त में एक जीवा दिख रही होगी, क्या ए बी। इस ए बी जीवा ने क्या किया, वृत्त के दो टुकड़े किए, एक ऊपर वाला खंड और एक नीचे वाला खंड। किसी भी एक खंड में जितने भी कोण बनेंगे वो आपस में सभी कैसे होंगे, बराबर होंगे। उससे पहले आपको एंगल लिखना आना चाहिए, कोण कैसे लिखते हैं। जैसे कि ये एक एंगल बन रहा है और इसका मैंने नाम दिया ए, बी और सी। कोण कहाँ पर बन रहा है, यहाँ पर। तो जहाँ पर कोण बन रहा होता है उसको हम सेंटर में लिखेंगे। जब हमें इसको वैल्यू में लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, एंगल ए से उठाइएगा, पहले लिखोगे ए, इसके बाद बी और फिर सी। दूसरा तरीका है एंगल नीचे से आ जाइएगा, पहले सी लिख सकते हैं, फिर बी, फिर ए। यानी कि जहाँ पर कोण बन रहा है उसको हमेशा बीच में रखिएगा और किनारे वाले आप कैसे भी अरेंज कर लीजिए आगे पीछे, ठीक है, ऐसे एंगल लिखा जाएगा। अब हम आते हैं अपनी प्रमेय पर। प्रमेय ने कहा था एक ही खंड में बने कोण सदैव बराबर होते हैं। आपका पहला खंड आपको दिख रहा होगा दीर्घवृत्त खंड। दीर्घ वृत्तखंड में कौन-कौन से एंगल बन रहे हैं, तो देखिए पहले बन रहा है ए सी, बी, एक बन रहा है ए डी बी और एक बन रहा है ए ई बी। ये जो आपके कोण बने हैं, ये तीनों कोण कैसे होंगे आपस में? बराबर होंगे। क्यों बराबर होंगे? क्योंकि तीनों वृत्त एक ही वृत्तखंड में बने हुए। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको दिया जाए एक ही वृत्तखंड, उसमें कई सारे एंगल बने हुए हैं, तो वो सारे एंगल आपस में बराबर होंगे। कहने का मतलब है कि अगर ये वाला तीस डिग्री का है तो ये भी तीस डिग्री का होगा और ये भी तीस डिग्री का ही होगा। तो आप सीधे सीधे लिख सकते हो यहाँ पर angle A C B angle A D B बराबर एंगल ए ई बी। प्रमेय फर्स्ट समझ में आ गई। चलिए इस पर आधारित क्वेश्चन हम करेंगे। पहला क्वेश्चन आपको दिया है, दिए गए वृत्तखंड में बने कोण पी एस क्यू का मान ज्ञात कीजिए। यदि पी आर क्यू बराबर पचास डिग्री हो, जीवा दिख रही है पी क्यू, इससे दो खंड बने, एक ये एक ये, एक ही वृत्तखंड में ये दोनों एंगल बने हुए हैं। बने हैं कि नहीं बने हैं? कौन कौन से? एक बना है पी आर क्यू और दूसरा बना है पी एस क्यू। दोनों जो है कोण वो एक ही वृत्तखंड में बने हैं, तो दोनों एंगल कैसे होंगे? समान होंगे। ये वाला पचास का अगर दिया है तो जाहिर सी बात है ये भी कितने का होगा? पचास का होगा। तो एग्जाम में कैसे लिखोगे सीधे सीधे? पहले तो एंगल पी आर क्यू बराबर पचास डिग्री, ये क्वेश्चन में क्या था? दिया है। इसके बाद अगली लाइन लिखेंगे एंगल पी एस क्यू बराबर एंगल किसके? उसी वृत्तखंड में जो बना है, कौन सा? पी आर क्यू। ऐसा क्यों हुआ? तो स्पष्टीकरण आपको देना पड़ेगा, एक ही वृत्तखंड में बने कोण बराबर होते हैं। एक ही वृत्तखंड में बने कोण, स्पष्टीकरण देने के बाद फिर आप वैल्यू रखोगे तो यहाँ पर आपका एंगल पी एस क्यू बराबर कितना हो जाएगा? पचास डिग्री। क्लियर है? एग्जाम में बस आपको इस प्रकार से लिख देना है। आ गया समझ में? अगले प्रमेय पर आइए। नेक्स्ट प्रमेय क्या है? अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, अर्धवृत्त में बना कोण। यहाँ चित्र में देखेंगे एक जीवा है एसी, ये एसी जीवा केंद्र ओ से गुजर रही है, इसीलिए ये क्या है? वृत्त का व्यास है। और वृत्त का व्यास वृत्त को दो बराबर भाग में बांट देता है, यानी कि एक अर्धवृत्त ये बना और एक अर्धवृत्त ये बना। तो जो भी अर्धवृत्त में कोण बनेगा वो कितने का होगा? नब्बे अंश का। जैसे कि एक एंगल ये बन रहा है ना, एंगल ए बी सी, कितने का होगा? नब्बे अंश का। सेम इसी प्रकार से एंगल अगर कोई एक ये बना दिया जाए तो ये भी अर्धवृत्त में बना है, कितने का होगा? नाइन्टी डिग्री का। ऐसे कोई एंगल अगर नीचे बना दें हम तो वो भी कितने का होगा? नाइन्टी डिग्री का होगा, ये वाला।
क्लियर है? कहीं भी आपको बना दिख जाए अर्धवृत्त में कोई भी कोण बनेगा तो कैसा होगा वो? नब्बे अंश का होगा। क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए चित्र में एम एन वृत्त का व्यास है, एंगल एम ओ एन का मान बताइए। एम एन कहाँ पर है? ये रहा, ये व्यास है, पहले ही बोल दिया व्यास है तो दो अर्धवृत्त बने, एक अर्धवृत्त ये, एक अर्धवृत्त ये। तो सीधी सी बात है कि ये जो अर्धवृत्त में कोण बना है ये कितने का होगा? नब्बे अंश का होगा कि नहीं? तो आप सीधे सीधे लिखोगे एंगल एम ओ एन बराबर 90 डिग्री। ऐसा क्यों है? तो हमें स्पष्टीकरण जरूर देना पड़ेगा यहाँ पर। अर्धवृत्त में बना कोण, अर्धवृत्त में बना कोण नब्बे अंश का होता है। आइएगा नेक्स्ट प्रमेय पर। अगली प्रमेय क्या कहती है? नेक्स्ट प्रमेय ये कहती है कि वृत्त के केंद्र पर बना कोण एकांतर वृत्तखंड के में बने कोण का दुगना होता है। यहाँ चित्र दिख रहा होगा, इस चित्र में आपको वृत्त के केंद्र पर एक कोण दिख रहा है, दिख रहा है। ये केंद्र वाला जो कोण है वो एकांतर वृत्तखंड यानी कि यहाँ पर बने एंगल का दो गुना होगा। ये वाला एंगल यदि आपके सामने 40 है तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा? दो गुणा चालीस यानी कि अस्सी। क्लियर है? यानी कि केंद्र वाला जो कोण है बस वो आपको दुगना कर देना है। तो यहाँ से क्या निकल के आएगा आपका कि एंगल ए ओ सी, बीच वाले ही तो था angle, angle A O C बराबर angle two, sorry angle A B C multiply two. ठीक है, केंद्र वाला जो कोण है वो कितना होता है? वो होता है दो गुना किसके? एकांतर वृत्तखंड में बने कोण के दुगना होगा। ठीक है, जो परिधि पर बनेगा। आप ये भी ऐसे भी याद कर सकते हो कि केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का दुगना होता है। चलिए आइएगा क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर दिए गए चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है। ठीक है भाई, ओ वृत्त का केंद्र है। यदि एंगल एक्स वाई जेड कहाँ बन रहा है एक्स वाई जेड, तो ये बन रहा है एक्स वाई जेड तीस अंश का हो, थर्टी डिग्री का है, तो एंगल एक्स ओ जेड का मान ज्ञात कीजिए। केंद्र वाले का ज्ञात करना है तो सीधे सीधे ओरल है ये, तो आप आंसर सीधे बता दोगे। केंद्र वाला क्या होगा? दुगना हो जाएगा, दो गुणा तीस यानी कि साठ डिग्री। एग्जाम में ये एक या दो नंबर में आएगा तो कैसे लिखोगे? एंगल एक्स ओ जेड केंद्र वाला कोण है ना, किसका दो गुना होगा किसके? परिधि वाले के। तो एंगल एक्स Y Z मान रख देंगे यहाँ पर टू मल्टीप्लाई थर्टी इक्वल साठ। स्पष्टीकरण यहाँ ज़रूर लिख देना कि केंद्र पर बना कोण एकांतर वृत्तखंड में बने कोण का दुगना होता है। इसके बाद आएंगे प्रमेय फोर पर। फोर्थ प्रमेय क्या कहती है कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। वृत्त दिख रहा है, इस वृत्त में एक जीवा दिख रही होगी क्या, ए बी। इस ए बी जीवा पर अगर हमने केंद्र ओ से एक लंब डाला 90 डिग्री का एंगल बना के, लंब आपको पता ही कि 90 अंश के उस पर बनता है, कोण पर डालते हैं तो लंब जब हम डालेंगे तो ये लंब क्या करेगा, जीवा को दो बराबर भागों में बांट देगा। ठीक है, यानी कि ये वाला भाग और ये वाला भाग क्या हो जाएगा, बराबर। अगर जीवा ए बी कितने की है, छः सेंटीमीटर की है, तो आप यहाँ से समझ सकते हो ये बीच वाला भाग यानी कि ए एम और एम बी आपस में बराबर हो जाएंगे, यानी कि आधे आधे हो जाएंगे। तो एम बी और ए एम कितना यहाँ पर हो जाएगा, ए एम बराबर एम बी, और ए एम होगा कितना, पूरी जीवा का आधा, पूरी जीवा ए बी का आधा, तो छः बटे दो यानी कि कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। क्लियर है सभी को? एक बार फिर से समझा देती हूँ कि जीवा पर, जीवा पर केंद्र से डाला गया लंब जीवा को दो बराबर भागों में बांट देता है। जीवा ए बी थी, अब इस पर हमने जब लंब डाला तो ये ए बी जीवा दो भागों में बट गई, बीच में हमने एम पॉइंट लिया, यानी कि क्या बन गई ये ए एम और बन गया एक भाग एम बी। ये दोनों भाग आपस में बराबर होंगे। ठीक है, और एक भाग की लंबाई कितनी होगी, तो पूरी जीवा की आधी जो करे करोगे आप वो एक भाग की लंबाई निकल आएगी। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ से आप बोल सकते हैं कि जीवा ए बी बराबर, ए बी लिखेंगे यहाँ पर, जी सॉरी जीवा, यहाँ से आप लिख सकते हैं कि जीवा A B upon two equal A M equal M B. ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन पर आइए। दिए गए चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, ओ पी जीवा क्यू आर पर लंब है, तो पी क्यू व पी आर की लंबाई ज्ञात करो। क्यू आर एक जीवा है, इस क्यू आर जीवा पर लंब क्या है, ओ पी, ये ओ पी एक लंब है, तो ओ पी लंब ने क्या किया कि इस जीवा को दो भागों में बांट दिया होगा, यानी कि क्यू पी और पी आर दोनों कैसे हो गए हैं? बराबर हो गए हैं। क्यों क्यों हुए बराबर? क्योंकि लंब ने जीवा को दो भागों में बांट दिया। पूरी लंबाई कितनी है क्यू आर की? क्यू आर कहाँ से कहाँ तक है? तो क्यू आर यहाँ से लेकर यहाँ तक है, उसकी लंबाई कितनी है? दस सेंटीमीटर। तो सीधी सी बात है, एक कितना होगा? जब आधा आधा बटे तो एक पाँच सेंटीमीटर बचेगा। तो यहाँ से आप सीधे सीधे लिखेंगे कि क्यू पी एक भाग क्यू पी बना और दूसरा क्या बना? पी आर। दोनों क्या हैं? बराबर। क्यों बराबर हैं? तो स्पष्टीकरण दीजिए। केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं? क्यू पी क्यू पी एक भाग है, ये होगा किसका, किसके बराबर? पूरी पूरी जीवा कितनी है? क्यू आर, उसका आधा ही तो होगा। क्यू आर की लंबाई कितनी दी थी प्रश्न में? क्यू आर बराबर कितना दिया था? तो क्यू आर बराबर दिया था दस सेंटीमीटर। बस यहाँ पर रख देंगे दस बटे दो, दो एकम दो, दो पंचे दस, यानी कि क्यू पी की लंबाई कितनी आ गई? पाँच मीटर। और क्यू पी और पी आर बराबर हैं, पहले ही हमने यहाँ पर बता दिया है, क्योंकि केंद्र ने क्या किया, केंद्र के से जो लंब डाला उसने आधा आधा कर दिया था, तो बराबर होंगी दोनों, तो दोनों की लंबाई कितनी हो जाएगी? पाँच सेंटीमीटर। अभी थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही होंगी चीज़ें, जितने क्वेश्चंस करोगे उतना अच्छे से आ जाएंगी चीज़ें। अगले उस पर आइएगा। नेक्स्ट प्रमेय है कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 अंश होता है। चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है? तो चक्रीय चतुर्भुज एक ऐसा चतुर्भुज है जिसके चारों कोने जो होंगे वो कहीं ना कहीं वृत्त पर ही स्थित होंगे। उस चतुर्भुज को बोलते हैं चक्रीय चतुर्भुज। और चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण, यानी कि जैसे यहाँ पर आपको एक ए बी सी डी चक्रीय चतुर्भुज दिख रहा होगा, इस चक्रीय चतुर्भुज का सम्मुख कोण ए के सम्मुख कौन सा है? सी। तो इन दोनों का योग क्या होगा? 180 डिग्री। ऐसे ही बी के सम्मुख कौन सा दिख रहा है? डी। इन दोनों का योग कितना होगा? 180 डिग्री। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो angle B A D बी ए डी यानी कि ये वाला angle plus angle B C D यानी कि ये वाला एंगल कितना हो जाएगा? 180 डिग्री। ऐसे ही नेक्स्ट लिख सकते हैं angle A D B, sorry A D C होना चाहिए यहाँ पर, ए डी सी, ठीक है, एंगल ए डी सी यानी कि ये वाला angle plus angle A B C यानी कि ये वाला एंगल, अपोजिट वाले यानी कि सम्मुख वाले क्या होंगे, उनका योगफल होगा 180 डिग्री। यहाँ पर करेक्शन करना है, यहाँ पर सी लिखना है। क्लियर है? चलिए अब आते हैं क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, दिए गए चित्र में चतुर्भुज ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। अगर एंगल ए बी सी बराबर 80 डिग्री हो तो एंगल ए डी सी का मान ज्ञात करें। ये वाला अगर 80 है तो ये वाला कितना होगा? 180 माइनस 80, क्योंकि दोनों का योगफल कितना होता है? 180 डिग्री। तो यहाँ लिख देंगे angle A B C plus angle A D C. सम्मुख वाले ही तो लेने हैं, बी का सम्मुख है कौन? डी वाला। योगफल कितना है? 180 डिग्री। मान रख दीजिएगा कितना था एंगल ए बी सी दिया था 80 डिग्री, तो यहाँ पर 80 plus angle A D C equal 180। Angle A D C बराबर 180 डिग्री माइनस 80 डिग्री कितना आ जाएगा? 100 डिग्री। क्लियर है? स्पष्टीकरण जरूर देना है, ऐसा क्यों है? तो चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण, चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण। क्लियर है? आते हैं अब क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन देखिएगा, दिए गए वृत्तखंड में बने कोण ए सी बी का मान ज्ञात करें। ए सी बी, ए सी बी कहाँ पर बना है? यहाँ पर बना है, इसका मान ज्ञात करना है। तो ये कहाँ बना? परिधि पर बना, और केंद्र वाला आपको दिया है 90 डिग्री। तो आप जानते हैं केंद्र पर बना कोण परिधि पर जो कोण बनता है उसका दुगना होता है। तो केंद्र वाला कोण है क्या, इसको पॉइंट को नाम दे दो ओ, तो ए ओ बी बराबर two angle A C B, यही तो कंडीशन होती है। स्पष्टीकरण यहाँ पर ज़रूर देना कि केंद्र पर बना कोण एकांतर खंड में बने कोण का दोगुना होता है। एकांतर खंड में बने कोण का दो गुना होता है। ये चीज़ एग्ज़ाम में लिखनी है, ऐसा नहीं कि लिखनी नहीं है, ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमारे पास क्या था, एंगल ए ओ बी तो क्वेश्चन में दिया ही है, कितना 90 डिग्री। यहाँ पर आप लिख सकते हो एंगल ए ओ बी बराबर 90 डिग्री, ये प्रश्न में ही आपको दिया गया था, ठीक है। तो ए ओ बी का मान रखेंगे 90 equal to angle A C B, two को पक्षांतर कर देंगे तो नब्बे बटे दो बराबर एंगल ए सी बी, दो एकम दो, दो चौके आठ, दो पंजे दस, यानी कि एंगल ए सी बी कितना निकल आया, ए सी बी बराबर निकल आएगा 45 डिग्री। सीधे सीधे आधा कर देना था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, केंद्र वाला दिया था, परिधि वाला पूछा था, और परिधि वाला देते केंद्र वाला पूछते तब दो का गुणा कर देते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए चित्र में बने कोण ए सी बी और ए ई बी का मान ज्ञात करें यदि ए डी बी बराबर 35 डिग्री हो। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि एक जीवा है और इसके द्वारा एक ही वृत्तखंड में कोण बने हैं, तो सभी के सब कैसे होंगे, बराबर होंगे। ए डी बी कहाँ पर ए डी बी दिया है, यहाँ पर, और कितना दिया है, ये दिया है 35 डिग्री। पूछा कौन कौन सा है, ये वाला और ये वाला। तो सीधे सीधे आप क्या लिखोगे, एंगल ए सी बी बराबर एंगल ए ई बी बराबर एंगल ए डी बी। ऐसा क्यों है, तो स्पष्टीकरण यहाँ पर देंगे, एक ही वृत्तखंड में बने कोण, बने कोण, ठीक है। इसका मान, इस वाले का मान दिया है कितना, 35 डिग्री, तो सीधे सीधे लिख दो एंगल ए सी बी बराबर एंगल ए ई बी बराबर 35 डिग्री। एक 35 है तो सीधी सी बात है बाकी के दोनों भी 35 होंगे, और बाकी के दोनों क्या, अगर इसी वृत्तखंड में और भी कोई एंगल बन जाता वो सभी के सभी क्या होते, 35 डिग्री के ही होते। नेक्स्ट आइए थर्ड क्वेश्चन पर। चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, एंगल ए ओ बी बराबर 110 डिग्री है, तो एंगल ए सी बी और एंगल ए डी बी का मान ज्ञात करें। एंगल ए सी बी ये और ये ज्ञात करना है। आपको पता है ये दोनों क्या है, एक ही वृत्तखंड में बने हैं, तो सीधी सी बात है बराबर होंगे। अगर ये एक्स डिग्री है तो ये भी एक्स डिग्री होगा, पर हमें तो पता ही नहीं कि कितने डिग्री का, हमें केंद्र वाला पता है। केंद्र वाला कितने का है, 110 डिग्री का है। और केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का क्या होता है, दुगना होता है। तो परिधि वाला आसानी से निकाल सकते हो। तो यहाँ पर लिखेंगे एंगल ए ओ बी बराबर कितना, 110 डिग्री, क्वेश्चन में दिया है।
कोई एक परिधि का ले लो, जैसे मैंने यहाँ पर लिया सी वाला एंगल, क्लियर है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एंगल ए ओ बी परिधि केंद्र वाला कोण, परिधि का क्या होगा, दुगना होगा, तो एंगल ए सी बी मान रख देंगे यहाँ पर, तो यहाँ आ जाएगा 110, दो को पक्षांतर करेंगे बटे दो, और यहाँ पर एंगल ए सी बी दो एकम दो, दो पंजे दस और दो पंजे दस, कितना आ गया पचपन डिग्री। तो एंगल ए सी बी बराबर यहाँ पर निकल आया पचपन डिग्री। इसके बाद हम जानते थे कि ए सी बी और ए डी बी आपस में कैसे हैं, बराबर हैं। क्यों? क्योंकि एक ही वृत्तखंड में बने हैं। तो यहाँ पर लिख जाएगा एंगल ए सी बी बराबर एंगल ए डी बी। ऐसा क्यों है? तो एक ही वृत्तखंड में बने। तो यहाँ पर एंगल ए डी बी बराबर कितना हो जाएगा, पचपन डिग्री। आ गया दोनों का उत्तर। चलिए आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए, फोर्थ क्वेश्चन पर। चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, एंगल ओ ए बी बराबर 35 डिग्री हो तो एंगल ए ओ बी और ए सी बी का मान ज्ञात कीजिए। एक आपको वृत्त दिया है, इस वृत्त में ओ केंद्र है, ठीक है, और ए बी यहाँ पर है, सी यहाँ पर है, कुछ इस प्रकार से ये चित्र है, ठीक है। आपको कौन सा एंगल दिया है, angle O A B. O A B का मतलब है ये वाला एंगल दिया है, ये वाला एंगल कितना है, 35 डिग्री। तो यहाँ पर मेरी बात समझना कि एक ये जो है ओ ए और एक ओ बी, ये दोनों ही क्या हैं, वृत्त की त्रिज्याएं हैं, हैं या नहीं हैं? हैं। तो अगर ये वाला 35 वृत्त की त्रिज्याएं हैं दोनों, तो ये जो त्रिभुज बन रहा है, ये वाला एक त्रिभुज, ये कैसा त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज। कैसा त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है। और समद्विबाहु त्रिभुज, या फिर आप यहाँ से एक प्रमेय और नोट करिएगा कि किसी त्रिभुज की अगर दो भुजाएं बराबर होती हैं तो उनके सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक त्रिभुज बनाया, ये इसकी दो भुजाएं, ये वाली भुजा ये वाली भुजा बराबर है, तो इस भुजा के सम्मुख कोण भी बराबर होंगे। यदि ये वाला 40 है तो ये वाला भी 40 होगा ही होगा। सेम यहाँ पर भी अगर एंगल ओ ए बी 35 डिग्री है तो ओ बी ए भी 35 होगा ही होगा। क्लियर है? चलिए तो करते हैं सॉल्व।
क्या रहेगा हमारा? सबसे पहले लेंगे ट्रायंगल ओ ए बी में, तो यहाँ पर हम लेंगे त्रिभुज ओ ए बी में भुजा कौन सी है? ओ ए बराबर ओ बी बराबर त्रिज्या, क्यों? क्योंकि ये क्या है, ये दोनों त्रिज्याएं हैं, ठीक है, बराबर हैं। अतः त्रिभुज ए ओ ए बी समद्विबाहु त्रिभुज है। क्लियर है? तो यहाँ पर कौन सा एंगल दिया है आपका? एंगल ओ ए बी। अतः आप लिख सकते हैं एंगल ओ ए बी बराबर एंगल ओ बी ए। कितने के हो जाएंगे ये? ये हो जाएंगे 35 डिग्री के, क्योंकि प्रश्न में ये बात दी गई थी। ठीक है, बस आपने सिद्ध कर दिया ना कि अगर ये त्रिज्या है, ये त्रिज्या है, दोनों त्रिज्याएं हैं, चित्र में ओ केंद्र बताया है तो सीधी सी बात है ओ ए और ओ बी त्रिज्या हो जाएंगी और दो भुजाएं बराबर है तो उनके सम्मुख कोण भी क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? तो देखो ये त्रिभुज जो एक है, इसमें अगर आपको ये पता है, ये पता है, तो आपको ये एंगल फाइंड करना आसान रहेगा। कैसे? त्रिभुज के तीनों कोणों के योग से। क्लियर है? हम इसलिए ऐसा यहाँ पर कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा रहेगा angle O A B plus angle O B A, ये तो ये वाला हुआ, ये वाला, ये त्रिभुज देखना, ये वाला त्रिभुज plus angle A O B, हमें केंद्र वाला कोण यहाँ से फाइंड आउट हो जाएगा। ठीक है, तीनों कोणों का योग कितना होता है? 180 अंश। ये 35, ये भी 35, ये वाला निकालना है। पैंतीस पैंतीस कितने हो जाएंगे? पैंतीस पैंतीस हो जाएंगे 70। एंगल ए ओ बी बराबर 180 अंश। तो एंगल ए ओ बी बराबर 180 माइनस का 70, यानी कि एंगल ए ओ बी निकल आया कितना? 110 डिग्री। हमें क्या निकालना था? एंगल ए ओ बी निकालना था, वो हमने निकाल लिया यहाँ पर। एंगल ए ओ बी कितना आ गया? 110 डिग्री। ठीक है, अब हमें क्या निकालना था? एंगल ए सी बी, ये वाला एंगल।
ये कहाँ है? केंद्र परिधि पर बना है, तो ये क्या कर देना है? आधा कर देना है। तो सीधे सीधे आप लिख सकते हो एंगल ए सी बी बराबर केंद्र वाला कौन सा? ए ओ बी का आधा। केंद्र वाला था एक सौ दस बटे दो, दो एकम दो, दो पंजे दस और दो पंजे दस, यानी कि ये एंगल कितना निकल आया? तो ये आपका निकल आया पचपन degree. Angle A C B बराबर कितना आ गया? पचपन डिग्री। हो गया सभी का। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। एक बार चाहें तो मैं फिर से आपको समझा देती हूँ ताकि आपको चीज़ें स्पष्ट हो जाएं। यहाँ से क्या था क्वेश्चन में? क्वेश्चन में आपको दिया था, क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन में आपको दिया था कि चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, एंगल ओ ए बी बराबर पैंतीस डिग्री, यानी कि ये वाला एंगल दिया था पैंतीस डिग्री, कौन सा? ये वाला। तो आपको ए ओ बी यानी कि ये वाला एंगल निकालना था, ये वाला, और एक ए सी बी ये वाला निकालना। क्लियर है? अब आप ऊपर वाला तो तब निकाल सकते हैं जब आपको केंद्र वाला पता हो, क्योंकि आपको एक प्रमेय पता है कि केंद्र पर बना कोण एकांतर वृत्तखंड में बने कोण का दुगना होता है। जब केंद्र का ही नहीं पता तो कैसे निकालोगे ऊपर वाला? तो सबसे पहले केंद्र वाला निकालिए। केंद्र वाला अगर आप एंगल देखेंगे तो यहाँ एक त्रिभुज बन रहा है आपका, कौन सा त्रिभुज बन रहा है? त्रिभुज ओ ए बी बन रहा है। इस ओ ए बी त्रिभुज में आपकी ओ ए और ओ बी त्रिज्या आर है, और एक प्रमेय ये है त्रिभुज से कि अगर त्रिभुज की दो भुजाएं बराबर होती हैं तो उनके सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी क्या होंगे? बराबर होंगे। ये वाला अगर आपको पैंतीस दिया था तो ये वाला भी कितने का होता? पैंतीस का। तो आप जाहिर सी बात है केंद्र वाला आप फाइंड कर सकते हो। कैसे कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? एक सौ अस्सी अंश। वही मैंने यहाँ पर लगा दिया और आपका केंद्र वाला जो कोण था एंगल ए ओ बी वो यहाँ पर निकाल लिया। और उसके बाद जो केंद्र और परिधि के बीच का संबंध था कोणों का वो लगा करके परिधि वाला कोण निकाल दिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, एंगल ए ओ बी बराबर साठ डिग्री हो तो एंगल ए डी बी की माप बताइए। इस क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करके आंसर कमेंट सेक्शन में टाइप करिएगा। थोड़ी सी मैं हिंट दे देती हूँ यहाँ पर। यहाँ पर एक आप कोण इस प्रकार से ड्रॉ कर लीजिएगा, तो यहाँ पर आपको ये वाला एंगल मिल जाएगा और आप देख पाएंगे एक यहाँ पर चक्रीय चतुर्भुज बन रहा है, कौन सा, यहाँ पर नाम दे देते हैं सी, तो ए सी बी डी, ये एक चक्रीय चतुर्भुज बन रहा है। तो चक्रीय चतुर्भुज की यहाँ पर प्रमेय लग जाएगी और आपका जो नीचे वाला डी वाला एंगल है वो फाइंड हो जाएगा। तो इस ये क्वेश्चन जो है इसको सॉल्व करके आंसर कमेंट में टाइप करिएगा। बाकी ऐसे ही क्वेश्चन जो रहेंगे प्रीवियस ईयर वाले वो मैं आपको कल की क्लास में सॉल्व कराऊंगी, ठीक है। चलिए तो आज इतना ही रखती हूँ। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.